दोस्तों, ये बात तो आप सभी को पता होगी कि कनाडा में रहने के मकानों की किल्लत देखी जा रही है। जी हाँ, इसके चलते कनाडा की सरकार नए-नए कदम भी उठा रही है। अब एक ऐसे ही कदम उठाने जा रही है जिससे हमारे देश के जो स्टूडेंट वहाँ पढ़ने जाते हैं उन पर इफेक्ट पड़ेगा। तो क्या है पूरा मामला वो मैं आपको बता देता हूँ। तो कनाडा दूसरे देशों से अपने यहाँ पढ़ने आए स्टूडेंट्स की संख्या सीमित करने पर विचार कर रहा है। जी हाँ, दरअसल कनाडा इस समय बढ़ती बेरोजगारी और आवास के संकट से जूझ रहा है। इसकी बड़ी वजह दूसरे देशों से कनाडा आने वाले छात्रों को माना जा रहा है। कनाडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर ने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू में कुछ बातें कही है। उन्होंने कहा कि international students की संख्या सीमित करने की मामला हम देखेंगे। हालांकि उन्होंने ये साफ नहीं किया कि सरकार विदेशी छात्रों की संख्या को कितना घटाना चाहती है, लेकिन हाँ, घटाना चाहती है। हमारे देश के स्टूडेंट भी वहाँ पढ़ने जाते हैं, आप सभी को पता है। मिलर ने कहा कि इस बारे में अंतिम फैसला प्रांतीय सरकारों से सलाह मशवरों के बाद ही लिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि विदेशी छात्रों की संख्या को सीमित करने से सभी क्षेत्रों में आवास की समस्या खत्म नहीं होगी, लेकिन ये फिलहाल हमारे पास सबसे उपयुक्त विकल्पों में से एक है। हालांकि विदेशियों पर उदार रुख रखने वालों ने इस साल देश में चार दशमलव आठ पाँच लाख प्रवासियों को लाने का लक्ष्य रखा है। साल 2025 और 2026 में पाँच पाँच लाख लोगों को लाने की कोशिश होगी। चार करोड़ की आबादी वाले कनाडा में फिलहाल नौ लाख से अधिक विदेशी छात्र हैं। इनकी कनाडा की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में अहम भूमिका भी मानी जाती है। भारत से भी वहां बड़ी संख्या में लोग पढ़ाई करने जाते हैं और रोजगार की तलाश में भी जाते हैं। कनाडा के कुल विदेशी छात्रों में भारत की हिस्सेदारी सैंतीस परसेंट के आसपास है। वहां पिछले दो दशक से सिख आबादी दोगुनी से अधिक हो गई है। ज़्यादा विदेशियों के आने से घरों की डिमांड और कीमतों में काफ़ी इजाफा भी हुआ है। स्थानीय लोगों के लिए रोजगार के मौके भी घट रहे हैं, ऐसी खबरें निकलकर सामने आ रही है। अब देखना यह है कि कनाडा सरकार आखिरकार कितनी कटौती करती है स्टूडेंट्स वाले मामले में और उससे हमारे देश पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। बेशक इफेक्ट तो पड़ेगा, क्योंकि वहाँ रहने के लिए जब मकान ही नहीं रहेंगे तो फिर जो बाहर से वहाँ पढ़ने जाते हैं, रोजगार की तलाश में जाते हैं, वो रहेंगे कहाँ। इसलिए कनाडा सरकार इस तरह के कदम उठाने के बारे में सोच रही है। यह था वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताएं। इसी तरह की अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। नमस्कार।